हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दूध वाले नारियल के लड्डू बनाना सिखाऊँगी। इसके लिए मैंने एक किलो full cream दूध लिया है और इसको मैंने एक पैन में गर्म होने के लिए रख दिया है। ये मेरे पास 200 ग्राम के करीब मिल्क मेड बचा हुआ था, इसलिए मैं इसमें इसको मिक्स कर रही हूँ। यदि आपके पास नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप मिल्क मेड मिलाएँ। बिना मिल्क मेड के भी दूध और नारियल से बहुत टेस्टी लड्डू बनते हैं। ये मेरे पास था, इसलिए मैंने इसको मिक्स कर दिया है। अब ये मेरा एक पाव के करीब घिसा हुआ नारियल है और थोड़ा सा मैंने नारियल लड्डुओं को लपेटने के लिए अलग रख दिया है। ये सात आठ इलायची कुटी हुई रखी है, जो कि हम इसमें मिक्स करेंगे, दूध में मिक्स करेंगे, इससे अच्छा खुशबू और फ्लेवर आता है। अब ये दूध जो हमने उबालने रखा था तो इसमें उबाल आ चुका है। अब जो हमने एक पाव घिसा हुआ नारियल रखा था, उसको हम इसमें धीरे धीरे करके इसमें डालेंगे और इसको चलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखिएगा और इसको कंटिन्यूसली इस तरह से चलाते रहिए। ये तब तक के लिए आपको चलाते रहना है जब तक कि हमारा ये गाढ़ा ना हो जाए। अब इसमें मैंने पाँच छः टीस्पून चीनी मिलाई है। इसमें क्योंकि मैं मिल्क मेड मिला चुकी थी, इसलिए मैंने केवल पाँच छः चम्मच ही मिलाई है। यदि आपने मिल्क मेड नहीं मिलाते हैं तो इसमें करीबन डेढ़ सौ ग्राम चीनी आपकी लग जाएगी। तो ये इस तरह से आप इसको मिलाते रहिए जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। ये देखिए हमारा ये गाढ़ा हो चुका है। अब मैंने गैस से निकाल चुकी हूँ इसको। अब इसको ठंडा होने के लिए हम थोड़ी देर रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको लड्डुओं की शेप में इसको बाँध, बांधेंगे। ये देखिए मेरे ये ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इसके लड्डू इसके लड्डू बांधूँगी। तो ये मैं एक मीडियम साइज़ के लड्डू बाँध रही हूँ। एक टाइट हाथों से आप इसको लड्डुओं की शेप दीजिए। ये आप छोटे बड़े किसी भी शेप में बना सकते हैं। ये मेरे मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। तो ये लड्डू बनाने के बाद जो थोड़ा सा मैंने ना घिसा हुआ नारियल अलग रखा था तो इसको इसके बाहर से हम इस तरह से लपेटेंगे। और ये हमारा देखिए कितना सुंदर ना, नारियल का लड्डू तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सभी नारियल के लड्डू बना देंगे। और इतने एक किलो दूध और एक पाव नारियल में मेरे करीबन इस साइज़ के, मीडियम साइज़ के 20-22 लड्डू बन जाएँगे। तो बहुत, ये बहुत ही इजी है, जल्दी से बन जाएगी, कोई भी इसको बना सकता है, इसमें कोई मेहनत की ज़रूरत नहीं है और इसका टेस्ट भी बिल्कुल कलाकंद की तरह होता है। तो आपको कैसी लगी है मेरी रेसिपी? तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। तो चलिए जल्द मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। प्लीज़ जो मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर।